संसार की दूसरी सबसे बड़ी आबादी, विश्व का सबसे युवा देश, किसी भी देश को विकसित करने के लिए चाहिए उच्च शिक्षा का समान अवसर। पर क्या संभव है कि हर कोई इसे पा सके? तो कौन देगा उच्च शिक्षा का समान अवसर? आइए जानते हैं हमारे आज के एपिसोड में। Education loan.
सपनों को हकीकत में बदलना एक मिसाल है और मिसाल वो लोग बना पाते हैं जो अपनी ज़िंदगी में अपने मुकाम और अपनी मंजिल को बखूबी जानते हैं। हम हमेशा आपसे कहते हैं कि ये शो सिर्फ एक चैट शो नहीं है, ये एक आईना है आपकी ज़िंदगी का जो आपको आपसे मुखातिब कराता है। और जब बात आती है ना सपनों की, ज़िंदगी को जीने की, वो भी बखूबी जीने की, साथ साथ मुश्किलों को जीतने की, तो याद आते हैं वो जिन्होंने ये सलीका हर किसी को सिखाया है। उन्होंने ये नहीं देखा कि कौन बड़ा है कौन छोटा, कौन अमीर है कौन गरीब है। उन्होंने सिर्फ राय दी है, हिदायत दी है जो सबके लिए एक जैसी है। एक ऐसा व्यक्ति जिसने जीने का अर्थ ही बदल दिया हो, खुद से पहले अपने समाज और अपने देश के विकास को तरजीह दी हो। तो आज हम आपकी मुलाकात करवाने जा रहे हैं एक ऐसी ही शख्सियत से जो हमारे शो के मेंटोर होने के साथ साथ एक बहुत अच्छे इंसान भी हैं। उन पर पूरा देश, पूरा समाज गर्व महसूस करता है। आइए आपको मिलवाते हैं श्री Sunil Kumar Gupta जी। आपका बहुत बहुत स्वागत है सर हमारे शो पर।
नमस्कार।
तो सर, जैसे कि हमने कहा कि आगे बढ़ने के लिए अपनी मंजिल को जानना बहुत ज़रूरी है और मंजिल जब इंसान जान जाता है तो अपने रास्ते वो खुद तय करता है। तो आज हम आपसे बात करने वाले हैं Literacy के बारे में, एजुकेशन के बारे में, हमारे देश के बच्चों के बारे में जो हमारे देश का फ्यूचर होते हैं। सबसे पहले हमें बताएं कि इंडिया में अगर बात की जाए Literacy रेट की तो वो कितना है, ये हम कैसे काउंट करें, कैसे मेजर करें?
देखिए नमिता, यदि हम देखें अपने देश में तो हमारे देश में जो साक्षरता रेट है लगभग चौहत्तर परसेंट है और ये 2011 का जो सेंसस सर्वे था उसके मुताबिक चौहत्तर परसेंट की साक्षरता है, मतलब सौ में से चौहत्तर लोग पढ़े लिखे हैं।
जी। हम्म। जी।
और यदि हम देखें प्रदेश की बात करते हैं तो प्रदेश में केरला सबसे टॉप पे है।
हम्म। हम्म।
केरला में साक्षरता रेट तिरानवे परसेंट है, 93 परसेंट।
हम्म। अच्छा,
और सबसे पिछड़ा हुआ अगर हम देखें तो बिहार है, जहां पर साक्षरता रेट तिरसठ परसेंट है।
बहुत कम है।
और वो यूनेस्को की रिपोर्ट है 2015 की, उसके मुताबिक हमारा 15 से 24 साल का जो युवा है उसका साक्षरता रेट 90 परसेंट है।
हम्म हम्म।
और यदि हम ये देखते हैं कि पूरे संसार का साक्षरता रेट क्या है, उसकी एवरेज क्या है, तो जो यूरोपियन कंट्री हैं उनमें साक्षरता रेट निन्यानवे परसेंट से लेकर के 100 परसेंट है।
जी जी। हम्म हम्म हम्म।
और अगर एवरेज देखें पूरे संसार का, उसमें सारी कंट्री अफ्रीका और सब कंट्री आ जाती हैं, तो वो चौरासी परसेंट है।
अच्छा, यहाँ पे सर आपसे जानना चाहूँगी, ये जो आप रेट बता रहे हैं लिटरेसी का, साक्षरता का, ये हम मेजर कैसे करते हैं, किस स्टेट का, किस कंट्री का या पूरे वर्ल्ड का कितना है?
हाँ हाँ हाँ। देखिए, ये तो पूरा सर्वे होता है।
जी।
जैसे कि एक तो सेंसस होता है हमारी कंट्री में और एक यूनेस्को भी अलग सर्वे करता है और इसी प्रकार से पूरे वर्ल्ड का सर्वे होता है जिसमें कि ये सब रेट निकाले जाते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म, हम्म।
तो 100 परसेंट साक्षरता जरूरी है किसी भी देश के लिए आगे बढ़ने के लिए।
तो यहाँ पे जानना चाहूंगी कि एक इंसान लिटरेट है, ये हम कैसे पता कर सकते हैं, मतलब क्या क्राइटेरिया उसका?
देखिए, इसके लिए अलग अलग तरीके के क्राइटेरिया हैं। उसमें एक तो क्राइटेरिया ये होता है कि जो व्यक्ति जो सात साल से ऊपर का बच्चा होता है, अगर वो किसी भी भाषा में लिख पढ़ सकता है तो उसे हम साक्षर कहते हैं।
जी। अब जानना चाहूंगी यहाँ पर कि लिटरेसी इतनी मैटर क्यों करती है, सिर्फ देश के डेवलपमेंट के लिए या फिर और भी कुछ इसके फैक्टर्स हैं?
सभी के लिए देखिए, सामाजिक रूप में अगर सोसाइटी को बढ़ना है, देश को आगे बढ़ना है और पूरे संसार को एक अच्छी जगह बनाना चाहते हैं रहने के लिए, तो सबका साक्षर होना जरूरी है।
हम्म। हम्म। तो गवर्नमेंट ने कौन-कौन सी ऐसी स्कीम्स लॉन्च की हैं, कौन सी सुविधाएं वो दे रहे हैं लिटरेसी को इंक्रीज या बढ़ाने के लिए?
हमारे देश में अगर देखा जाए तो अलग अलग मिनिस्ट्री की स्कॉलरशिप की अलग अलग स्कीम है।
हम्म।
तो ये ढूंढना अपने आप में एक बहुत बड़ा काम है कि मेरे को कौन सी मिनिस्ट्री से कौन सी स्कॉलरशिप की स्कीम मिलेगी।
हम्म।
इसके लिए सरकार ने एक बहुत अच्छा काम किया। सरकार ने क्या किया है कि एक स्कॉलरशिप आपको कौन सी मिनिस्ट्री की किस स्कॉलरशिप स्कीम के लिए आप इंटाइटल्ड हैं, इसके लिए डिजिटल इंडिया के इनिशिएटिव में एक प्लेटफॉर्म दिया गया आपको।
हम्म। अच्छा।
उस प्लेटफॉर्म का नाम है scholarships dot G O V dot in.
अच्छा।
उसमें जाके अगर आप अपना रजिस्ट्रेशन कराते हैं तो आपको पता लग जाएगा कि आपकी एजुकेशन के हिसाब से आप कहां रहते हैं, उसके हिसाब से आप किस वर्ग से बिलोंग करते हैं, उसके हिसाब से आप एससी, एसटी, माइनॉरिटी या जनरल कैटेगरी में हैं, आपने कितनी एजुकेशन ली है और कौन सी एजुकेशन लेना चाहते हैं और कहां से लेना चाहते हैं, उसके हिसाब से वो प्लेटफॉर्म आपको बता देता है कि ये स्कॉलरशिप स्कीम आपके लिए बनी है।
हम्म। हम्म। यहाँ पे आपसे जानना चाहूंगी कि कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो पढ़ना चाहते हैं, आगे बढ़ना चाहते हैं, लेकिन उनके पेरेंट्स के पास पैसे नहीं होते उनको पढ़ाने के लिए, तो उनके लिए भी कुछ ऐसा हो सकता है, कोई एजुकेशन लोन जो कि वो ले सकें जिससे वो आगे पढ़ सकें?
हाँ, देखिए, हमारे देश में एजुकेशन लोन शुरू से मिलता आ रहा है, कभी कमी नहीं थी, लेकिन अब सरकार ने अगस्त सितंबर में एक बहुत कॉम्प्रिहेंसिव योजना चालू की है, जिसका नाम जब लॉन्च किया गया था इसका नाम था प्रधानमंत्री विद्या लक्ष्मी कार्यक्रम।
जी। हम्म। हम्म। अच्छा।
तो इसमें भी एक प्लेटफॉर्म दिया गया है। वो प्लेटफॉर्म ऐसा प्लेटफॉर्म दिया गया है जिसका नाम है Vidyalakshmi dot co dot in.
हम्म।
ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिसमें कि स्टूडेंट अपने पूरे पर्टिकुलर भर सकता है और वो सब मल्टीपल बैंक में लोन के लिए अप्लाई कर सकता है।
हम्म। हम्म। अरे तो बड़ी अच्छी बात।
ये योजना सितंबर, अगस्त सितंबर में लॉन्च हुई है, जिससे कि स्टूडेंट को अब ये नहीं जरूरत कि वो बार बार हर बैंक में जाए, तो स्टूडेंट इसमें अपने पूरे पर्टिकुलर्स भर देता है कि मैंने क्या किया, क्या करना चाहता हूं, किस यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना चाहता हूं, उसमें सब कुछ ड्रॉप डाउन में आ जाता है कि कौन कौन सी कौन कौन से यूनिवर्सिटीज़ हैं जिसमें कि जो एलिजिबल हैं, उसमें आपको ये भी पता लग जाता है कि जिस यूनिवर्सिटी में मैं एडमिशन ले रहा हूँ वो एलिजिबल है कि नहीं है लोन के लिए, क्योंकि वो रिकॉग्नाइज्ड होनी चाहिए या किसी भी स्टेट गवर्नमेंट या सेंट्रल गवर्नमेंट से अप्रूव्ड होनी चाहिए, अफिलिएट होनी चाहिए।
हम्म। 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 जी।
तो उसको वो भी पता लग जाता है। उसमें लॉगिन बैंक भी कर सकते हैं, बैंक उसमें लॉगिन करके स्टूडेंट का डाटा और एप्लीकेशन निकाल लेते हैं।
अच्छा। हम्म।
तो एक एप्लीकेशन है जिसमें वो मल्टी बैंक्स में अप्लाई कर सकता है कि एक एप्लीकेशन भरी आपने तो सब बैंक उसको देख सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं, और कोई भी बैंक जो उसे लोन देना चाहता है आगे आके उस एप्लीकेशन को अपने पास ले सकता है।
अरे वाह। हम्म। हम्म।
जितनी भी योजनाएं पहले होती थी, जो लोन की योजना होती थी, उनमें दिक्कत क्या था कि जो भी योजना थी लोन की, वो चार लाख तक के लोन में पहले कोई कोलेटरल सिक्योरिटी नहीं लेते थे आप, और उसमें ना होने के कारण और जो हमारा मिडिल क्लास या लोअर मिडिल क्लास या जो हमारा ईडब्ल्यूएस का सेक्शन है वो यही चार लाख से नीचे का लोन लेता था, ज्यादा लोन यही होते थे।
अच्छा। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। बिल्कुल। हम्म।
तो जब ये लोन डूब जाता था तो बैंक को परेशानी होती थी, तो बैंक कोशिश ये करता था कि ये लोन ना देने पड़े, मतलब हाँ, मतलब उसकी कोशिश होती थी कि चार लाख से नीचे लोन ना ले आदमी, चार से ऊपर का ले, क्योंकि ऊपर का लेगा तो कोलेटरल सिक्योरिटी देगा, अगर कुछ होगा तो हम उसकी कोलेटरल सिक्योरिटी से पैसा वसूल लेंगे।
हम्म, हम्म। अच्छा, ये कम वाले लोन ना देने पड़े, चार लाख से ज्यादा का लोन ले। राइट। अच्छा।
तो सरकार ने बोला ऐसा कुछ नहीं करने की जरूरत है, एक लॉन्च की उन्होंने स्कीम, उसको हम बोलते हैं credit guarantee fund scheme for education loan.
हम्म।
ये सितंबर 2015 में लॉन्च की।
इसमें क्या होता है?
इसका नाम है, जैसा नाम से लग रहा है, credit guarantee fund scheme for education loan.
हम्म। हम्म।
उन्होंने सब बैंक्स को बोला कि आप अपना लोन दीजिए, साढ़े सात लाख तक का लोन दीजिए, उस साढ़े सात लाख तक का लोन अगर आपका डूबता है तो उसकी भरपाई वो गवर्नमेंट का गारंटी फंड करेगा।
हम्म। अच्छा। अच्छा।
उसमें सरकार ने यह भी हिदायत दी कि अगर आपको इस गारंटी फंड योजना में लोन देना है या इससे आप चाहते हो कि इससे आपको इसका आपको लाभ मिले और कभी लोन आपका एनपीए होता है तो इस गारंटी फंड से आपको पैसा मिले, तो उसमें सरकार ने आपके ऊपर कंडीशन भी लगाई कि आप अपने बेस रेट से दो परसेंट से ऊपर ब्याज चार्ज नहीं करेंगे।
जी। हम्म। अच्छा।
तो जो हमारा स्टूडेंट था उसको कम रेट ऑफ इंटरेस्ट पे लोन मिलना शुरू हो गया।
हम्म। यानी सरकार अपनी तरफ से फैसिलिटीज दे रही है, सुविधाएं दे रही है, जरूरत है उनको पहचानने की और उन पर काम करने की। इनफैक्ट यहाँ पर हमने बहुत सारे इंटरेस्टिंग फैक्ट्स सर से जाने, आगे भी जानते रहेंगे और ये भी जानेंगे कि क्या-क्या रिलैक्सेशंस दे रही है सरकार, अ, बच्चों के लिए एजुकेशन लोन में, लेकिन इस ब्रेक के बाद। और साथ ही आपकी मुलाकात करवाएंगे एक बहुत खास शख्सियत से भी, तो आप कहीं मत जाइए, देखते रहिए बिजनेस इनसाइड। ब्रेक के बाद बिजनेस इनसाइड में आपका स्वागत है।
मैनेजमेंट ट्रेनी से फील्ड जनरल मैनेजर तक साधारण युवा से असाधारण बनकर देश ही नहीं विदेशों में भी इनकी चर्चा है। कामयाबी के शिखर को पाना और उच्च शिक्षा के महत्व को देश में प्रसारित करना इनका लक्ष्य है।
फाइनेंशियल सपोर्ट बैंक के जरिए जरूरतमंद बच्चों को देना, देश की नई पौध को नई सोच देना, यही है व्यक्तित्व हमारे आज के guest of the day doctor Rajesh Yaduvanshi का।
तो अब हम आपकी मुलाकात करवाने जा रहे हैं पीएनबी बैंक के दिल्ली एनसीआर के जोनल मैनेजर डॉक्टर यदुवंशी जी से, जिन्होंने बच्चों के भविष्य की इबारत लिखी है। आइए उनका स्वागत करते हैं और उनका साथ देने के लिए है हमारे शो के मेंटोर श्री Sunil Kumar Gupta ji. सर, आपका बहुत बहुत अभिनंदन हमारे शो में।
नमस्कार जी।
तो जैसे कि अभी कुछ देर पहले सुनील जी हमसे बात कर रहे थे कि एजुकेशन लोन हमारे बच्चों के भविष्य के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, आपकी क्या राय है इस बारे में?
हाँ जी। नहीं, बिल्कुल बहुत ही ज़रूरी है, इसलिए ज़रूरी है कि कहीं भी हमारे देश में आप जानते ही हैं, सभी लोग शायद एजुकेशन को अफोर्ड नहीं कर सकते हैं।
हम्म। जी।
उन्हीं के लिए कि अगर कोई भी ऐसा जो पेरेंट्स हैं अपने बच्चे को पढ़ाने के लिए जिनके पास पैसे नहीं हैं या छोटे-छोटे काम करते हैं और उतनी फीस नहीं दे सकते हैं, उनके सपनों को पूरा करने के लिए एजुकेशन लोन जो है काम आता है और वो जो चाहें जैसा भी एजुकेशन चाहें उस टाइप की एजुकेशन अपने बच्चों को दे सकते हैं।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म। हम्म।
और आप जानते हैं कि एजुकेशन अगर होगी तो देश का भविष्य है बच्चे, तो अल्टीमेटली देश के विकास में वो आगे बढ़ाएंगे देश को।
जी। हम्म। जी, तो आपका क्या कहना है सर इस बारे में? सर ने बहुत अच्छी बात कही, देश के विकास में बच्चों का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है।
बिल्कुल ठीक कहा, क्योंकि ये बहुत जरूरी है और यही बात को हमारे प्राइम मिनिस्टर ने पहचाना।
जी। हम्म।
जब वो आए उन्होंने देखा कि एजुकेशन लोन मिलते थे पहले भी, लेकिन तो भी लोगों तक क्यों नहीं पहुंच पा रहे, क्योंकि उनकी प्रैक्टिकल अप्रोच थी।
हम्म, हम्म। बिल्कुल। हम्म।
तब उन्होंने पहली बार जो मैं आपको बता रहा था कि ये स्कीम जो क्रेडिट गारंटी फंड स्कीम चालू की।
जी, जी। यहाँ पे आपसे जानना चाहूंगी सर कि एजुकेशन लोन का, जैसे सर ने बहुत अच्छी अच्छी बातें कही, क्राइटेरिया के बारे में जानना चाहती हूँ, क्या क्राइटेरिया है?
हाँ जी। इसमें मैंने ये बताना चाहूँगा आपको कि बहुत ही सिंपल है कि इंडियन नेशनल भारतीय नागरिक होना चाहिए, तो पहली रिक्वायरमेंट है ही है।
हम्म, हम्म।
टेन प्लस टू उसने पास किया हो, किसी भी स्कूल से पास किया हो, उसके बाद वो ग्रेजुएशन करना चाह रहे हैं, जो भी कोर्स करना चाह रहे हैं अपने, इंजीनियरिंग हो या ग्रेजुएशन हो किसी भी डिसिप्लिन में कहीं से करना चाहते हैं, जो स्टेट गवर्नमेंट या सेंट्रल गवर्नमेंट से किसी भी यूनिवर्सिटी से एफिलेटेड हो या अप्रूव्ड हो, जो अप्रूव्ड कोर्स है उसके लिए वो चाहना चाहें तो उसके लिए उनको एजुकेशन लोन मिल सकता है।
अच्छा, अच्छा। जी। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म। जी। हम्म, तो, अ, इसके लिए डॉक्यूमेंटेशन कोई ज़्यादा रिक्वायर्ड होती है, कौन-कौन से लेके जाने होते हैं?
नहीं नहीं, इसमें कोई ज़्यादा कुछ नहीं है। उनकी फोटोग्राफ चाहिए, उनका एक आइडेंटिफिकेशन चाहिए, एड्रेस का प्रूफ चाहिए और पैन नंबर है तो ठीक है, नहीं तो वो अप्लाई कर सकते हैं, एक साल के बाद दे सकते हैं, कोई ऐसी दिक्कत नहीं है उसमें।
हम्म। जी, जी। अच्छा। हम्म, हम्म।
और सबसे बड़ा बात है कि अगर जहां भी उनका एडमिशन हुआ है उसका एक एडमिशन लेटर चाहिए और एक वो डिटेल चाहिए, जैसे प्रोस्पेक्टस होता है किसी इंस्टीट्यूट का कि उसमें क्या-क्या उसके खर्चे हैं, उनमें फीस क्या है, वो डिफरेंट जो खर्चे हैं वो सारे खर्चे की डिटेल होनी चाहिए जिससे कि लोन उनको सैंक्शन किया जा सके।
हम्म, हम्म, हम्म। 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 जी। जी। यानी पहले से तो बहुत सिंपल हो गई हैं सर ये सारी चीज़ें, जो जानकर बड़ी खुशी महसूस होती है। अच्छा, आपसे जानना चाहूंगी सुनील सर कि और क्या-क्या फैसिलिटीज़ हैं या सुविधाएं हैं जो गवर्नमेंट प्रोवाइड कर रही है एजुकेशन लोन के लिए?
देखिए, ये इसके अलावा एक और बहुत इनोवेटिव गवर्नमेंट ने स्कीम निकाली है जिसको हम बोलते हैं central scheme for interest subsidy.
हम्म।
मतलब कि जब बच्चा लोन ले लेता है और वो तीन साल का कोर्स मान लो कर रहा है या चार साल का कोर्स कर रहा है तो चार साल के दौरान जो ब्याज ड्यू होता है और उसकी नौकरी लगने में मान लो एक साल और लगता है तो पांच साल का ब्याज हो गया है, चार साल का ब्याज हो गया, उसको माफ करने की एक योजना है जिसमें सरकार ये कहती है कि यदि आपकी आय, पूरी फैमिली की आय साढ़े चार लाख से कम है तो आप इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन में आ जाते हैं।
हम्म हम्म। जी जी। हम्म। जी। हम्म। अरे वाह। जी। हम्म हम्म। हम्म।
उस केस में आपका ये सारा का सारा ब्याज माफ हो जाएगा।
हम्म।
इसको रीइंबर्समेंट करती है या इसको जो इसको जो देती है वो सेंट्रल गवर्नमेंट देती है अपने फंड में से।
अच्छा। हम्म हम्म।
तो ये इसके अलावा और बहुत सारी योजनाएं हैं, जैसे कि हमारे देश में नेशनल सफाई कर्मचारी फाइनेंस एंड डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन बना हुआ है, national backward class finance and development corporation बना हुआ है, national schedule caste finance and development corporation बना हुआ है, national minority finance and development corporation बना हुआ है।
हम्म हम्म। हम्म। जी।
अपेक्स बॉडी अपनी 33 चैनलाइजिंग एजेंसी के थ्रू हर स्टेट में भी इस लोन के, इस इंटरेस्ट के ऊपर सब्सिडी देते हैं।
हम्म हम्म। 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 अच्छा, जैसे सर ने अभी अभी कहा कि और भी स्कीम्स लॉन्च हुई हैं, इंटरेस्ट सब्सिडी के लिए स्कीम लॉन्च हुई है जिसमें कि इंटरेस्ट पूरा माफ हो जाता है। यहाँ पे आपसे जानना चाहूंगी कि अ, लोग पहले क्या करते थे या अब भी करते हैं हमारे देश में ऐसा कि साहूकारों से लोन लेते हैं, ब्याज पे पैसा लेते हैं, तो अगर वो लोग बैंक से अ, लोन ले रहे हैं तो उसके क्या बेनिफिट्स हो सकते हैं उनको?
हाँ जी, हाँ जी। नहीं देखो, सबसे बड़ी बात है कि आप जानते हैं साहूकारों में जो ब्याज का जो दर होती है, बहुत ज़्यादा ब्याज उनसे लिया जाता है और वो बाद में वापस करना बहुत मुश्किल हो जाता है।
जी जी। एग्जैक्टली। हम्म। बिल्कुल।
और अभी जो स्कीम अभी जो साढ़े सात लाख की, जैसे गुप्ता जी ने अभी बताया है स्कीम के बारे में, जो गवर्नमेंट ने स्कीम लगाई है, उसमें क्या है, सबसे बड़ी बात क्या है कि जब वो बच्चा पढ़ रहा है, तीन साल का कोर्स है या चार साल का कोर्स है, उसमें जो ब्याज लगता है वो सिंपल ब्याज लगता है।
हम्म हम्म। जी जी। हम्म हम्म। जी।
और उसके बाद जब वो कोर्स खत्म होता है, एक साल का टाइम और दिया जाता है उसको कि जब तक वो जॉब ढूंढे और सेटल हो जाए।
हाँ। हम्म हम्म। हम्म।
तो आप मानिए अगर तीन साल का कोर्स है तो चार साल के बाद उसका रीपेमेंट स्टार्ट होता है।
अरे वाह।
और उसके बाद आप देखिए ना क्या गवर्नमेंट ने क्या किया है कि जो स्कीम बनाई गई है एजुकेशन लोन में पंद्रह साल का टाइम दिया गया है उसको लोन को वापस करने के लिए।
हम्म हम्म। जी। ये तो बहुत अच्छी बात है और मुझे लगता है इससे प्रेशर भी काफी हद तक सर कम हो जाएगा जिन्होंने लोन लिया है उनका, राइट?
हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल।
हम्म, और इसी के साथ आपसे भी ये जानना चाहूंगी, जैसे सर ने भी बताया और आपने भी बताया कि इंटरेस्ट रेट कम करने का जो है वो तो बहुत ही इंटरेस्टिंग है, उसके अलावा भी कुछ रिलैक्सेशन के लिए स्कीम्स निकाली गई हैं?
देखिए, अब सबसे बड़ी बात यह है कि स्टूडेंट को पहले पता नहीं लगता था वो लोन ले कहां से और कैसे लोन ले।
यस एग्जैक्टली। हम्म।
ये जो सुविधा सुविधा दे दी गई, क्योंकि देखिए हर व्यक्ति चाहता है कि उसका बच्चा पढ़े, हर बच्चा चाहता है कि वो पढ़े, और उसके लिए अगर उसके फीस के पैसे नहीं है, उसमें सरकार की एक योजना और भी है कि जो मार्जिन मनी होता है, जो मार्जिन मनी होता है, सरकार ये कहती है आज की डेट में कि जो मार्जिन मनी होगा साढ़े सात लाख के बाद जो मार्जिन मनी होगा या चार लाख से ऊपर जो मार्जिन मनी होगा, वो अगर आप डोमेस्टिक देश में कहीं पढ़ रहे हैं तो कुल पांच परसेंट मार्जिन मनी है, और विदेश में पढ़ रहे हैं तो कुल पंद्रह परसेंट मार्जिन मनी है।
हम्म। जी। बिल्कुल। हम्म हम्म। हम्म। जी। हम्म। अच्छा। अच्छा।
तो ये मार्जिन मनी बहुत कम कर दी। और मैं इसमें यह भी बताना चाहूंगा कि जो हमारे जो बड़े इंस्टीट्यूशन है, जो बड़े नामचीन इंस्टीट्यूशन है, जो आईआईएम है हमारे, उस केस में बहुत सारे बैंक, जैसे पंजाब नेशनल बैंक है, डॉक्टर साहब ज्यादा अच्छा बताएंगे कि उन लोगों ने यह भी स्कीम निकाली है बैंक्स ने कि उस केस में आपका मार्जिन जीरो कर दिया गया।
हम्म। हम्म हम्म हम्म। हम्म। हम्म हम्म। हम्म। अच्छा।
मतलब कि किसी गरीब का बच्चा, होनहार बच्चा है, पढ़ाई में उसका एडमिशन बड़े अच्छी यूनिवर्सिटी में हो गया या बड़े अच्छी आईआईएम में हो गया, तो उसको मार्जिन कुछ नहीं देना।
हम्म। हम्म हम्म।
हाँ जी।
आपसे भी इसके बारे में सर जानेंगे बहुत सी बातें, लेकिन यहाँ पर ना हमारे शो में ना जल्दी जल्दी वक्त आगे बढ़ जाता है, तो बिजनेस इनसाइड में एक छोटा सा ब्रेक लेने का वक्त हो गया है। हम बात कर रहे हैं बच्चों के भविष्य की, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आप कहीं मत जाइए, जो रिमोट है अपने हाथ में लेकर रखिए, देखते रहिए बिजनेस इनसाइड। ब्रेक के बाद बिजनेस इनसाइड में एक बार फिर आपका स्वागत करने के लिए मैं नमिता सचदेव हाजिर हूं। हमारे साथ हमारे शो के मेंटोर श्री Sunil Kumar Gupta जी हैं और आज हम बात कर रहे हैं हमारे गेस्ट ऑफ the day से, जो कि हैं डॉक्टर यदुवंशी जी। यहाँ पे आपसे जानना चाहूंगी, अगर एजुकेशन लोन की बात करते हैं सर, तो कितना इंटरेस्ट रेट होता है एजुकेशन लोन का?
हाँ जी। एक्चुअली क्या इंटरेस्ट रेट, जैसे सुनील जी ने बताया कि जैसे गवर्नमेंट की स्कीम जो आई है उसमें तो उन्होंने बेस रेट जो है बैंक्स का, जो मिनिमम रेट होता है बैंक का, उससे लिंक करके मैक्सिमम टू परसेंट तक रखा है, उसके बियॉन्ड चार्ज नहीं हो सकता।
जी। हम्म। हम्म। अच्छा।
फॉर एग्जांपल अगर अब मैं अपना एग्जांपल देना पीएनबी में, अभी थोड़ा बेस रेट से चेंज होकर एमसीएलआर एक मार्जिनल कॉस्ट लेंडिंग रेट आ गया है, नया रेट आ गया है।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म।
तो अभी जैसे एक साल का रेट पीएनबी का 9.35 है, तो 11.35 पे आपको वो रेट मिल रहा है, जो बहुत ही कॉम्पिटिटिव है।
अच्छा। सर आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, मैं कहना चाहूंगा कि हमारे देश में पहली बार पहली बार ऐसी योजना है जिसमें साढ़े सात तक का लोन आपको बगैर किसी गारंटी के मिलता है, जो कि बहुत अच्छी बात है।
जी। जी। और जो बहुत ही अच्छी बात है मुझे लगता है। जी।
तो इसका फायदा उठाना चाहिए आपको।
हम्म, हम्म।
और जो गवर्नमेंट ने पोर्टल, एक जो प्लेटफॉर्म दिया है आपको, जिसमें आप मल्टी बैंक में अप्लाई कर सकते हैं, उसका ही फायदा उठाना चाहिए आपको।
हम्म। हम्म। हम्म।
यदि आपको कुछ समझ नहीं आ रहा कि मैं कहाँ अप्लाई करूं, किस बैंक के पास जाऊं, तो आप सीधा उस पोर्टल पर जाएं, उसमें अपना रजिस्ट्रेशन कराएं और रजिस्ट्रेशन कराने के बाद आपको स्वयं पता लगेगा कि कितना जल्दी मुझे लोन मिलता है।
हम्म। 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 वेल, यहाँ पे आपने इंटरेस्ट रेट की बात की बताया, लेकिन जानना चाहूंगी आपसे कि अगर कोई एजुकेशन लोन ले रहा है, क्राइटेरिया की आपने बात की, लेकिन उसमें क्या-क्या कवर किया जाता है?
मैं वही बताऊं, जैसे पढ़ाई के लिए फॉर एग्जांपल आप बच्चा कहीं पे जाता है पढ़ने के लिए, आप पता है कि जैसे फीस है उसकी, वो फीस उसमें उनकी पे करेंगे।
जी। हम्म। अच्छा।
हॉस्टल में रहना पड़ता है, हॉस्टल के जो खर्चे हैं सारे, जो खाने के खाने का पेमेंट होती है, सारी मेस की पेमेंट है, वो सब उसमें कवर्ड है।
हम्म। हम्म।
एग्जाम की फीस, लाइब्रेरी की फीस, इवन जो उन्होंने कोई इक्विपमेंट्स खरीदने हैं वो उसकी फी, वो भी, वो जो पैसा जो भी खर्चा होगा, बुक्स चाहिए वो भी है, लाइब्रेरी की फीस है, और कंप्यूटर चाहिए कंप्यूटर है।
हम्म। जी। जी। हम्म।
तो वर्चुअली आप ये समझ लीजिए कि जो भी खर्चा पढ़ाई से रिलेटेड उसको करना है, वो पूरा खर्चा जो है एजुकेशन लोन के द्वारा उनको दिया जा सकता है।
अच्छा, सब कुछ ही है। जी। वेल, आपसे जानना चाहूंगी सर, जैसे अभी सर ने बताई बहुत अच्छी बात, तो यहाँ पर जो हमारे कॉलर्स हैं ना, उनके सवाल भी पूछना चाहूंगी आपसे। दो हमने कॉलर्स सिलेक्ट किए हैं, एक ईमेल के जरिए जिन्होंने हमें सवाल भेजा है, झारखंड से इनका सवाल। इनकी बेटी बारहवीं कर चुकी है सर और आगे और पढ़ना चाहती है, लेकिन प्रॉब्लम समस्या ये है कि इनके पास पैसे नहीं है उसे आगे पढ़ाने के लिए। तो ये जानना चाहते हैं क्या गवर्नमेंट की तरफ से इनको कोई मदद मिल सकती है?
अब मैंने अभी अभी वही हम चर्चा कर रहे थे कि अब इनको पूरी मदद है, साढ़े सात लाख तक का लोन इनको बगैर किसी गारंटी के मिलेगा।
जी। हम्म। हम्म।
किसी भी नेशनलाइज बैंक में, प्राइवेट बैंक में कहीं भी अप्लाई कर सकते हैं, उसमें कोई गारंटी नहीं चाहिए, कुछ नहीं चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म। तो ये तो बहुत अच्छी बात है। देखिए, इच्छा शक्ति बहुत इंपॉर्टेंट होती है, फोकस बहुत इंपॉर्टेंट होता है लाइफ में। अगर आप वो पहचान गए तो फिर अपनी मंजिल को तय करना बिल्कुल मुश्किल बात आपके लिए नहीं होगी। बट यहाँ पे आपसे जानना चाहूंगी, जो स्कीम्स लॉन्च हुई हैं या फिर जैसे सर ने अभी अभी राय दी, बताया कि फोकस कितना इंपॉर्टेंट है और ये जानना कि आप आगे पढ़ना चाहते हैं और आपका इंटरेस्ट क्या है।
हाँ जी। हाँ जी, बिल्कुल।
आप क्या कहना चाहेंगे इस बारे में?
नहीं, सबसे इंपॉर्टेंट बात है, देखो ये जो भी गवर्नमेंट की स्कीम आई है या जो बैंकों में स्कीम है, और साथ में मैं भी बता दूं कि बैंक है जो फर्क बैंकों के लिए भी मैं बता दूं, जितने भी 10 लाख तक के लोन हमारे एजुकेशन लोन हम देते हैं, गवर्नमेंट एक प्रायोरिटी सेक्टर गवर्नमेंट ने बनाया हुआ है, प्रायोरिटी सेक्टर गाइडलाइंस है बैंक्स के लिए, तो उसमें एक लिमिट है, हमें टारगेट है, जैसे 40% का टारगेट है, हमें जितने एडवांसेस हम देते हैं, लेंडिंग करते हैं, 40% प्रायोरिटी सेक्टर में हमें करना होता है।
हम्म। हम्म। जी। हम्म, हम्म। जी। अच्छा। हम्म, हम्म, हम्म। अच्छा।
और जो एजुकेशन लोन है जो 10 लाख तक का है वो प्रायोरिटी सेक्टर में आता है, जिससे कि बैंक आगे बढ़ चढ़कर उस लेंडिंग को करें।
हम्म। हाँ, और ये बहुत अच्छी बात है कि सरकार अपनी तरफ से फैसिलिटीज़ प्रोवाइड कर रही है बच्चों के लिए।
हाँ जी, बिल्कुल।
और जैसे आपने भी शुरुआत से लेकर अब तक इतनी इंटरेस्टिंग बातें बताई कि जो जो स्कीम्स हैं और कैसे अवेयरनेस बढ़ाई जा सकती है बच्चों के लिए। अच्छा, मैं बात करना चाहूँगी जो बच्चे वहाँ रहते हैं जहाँ पर इतनी अवेयरनेस नहीं होती है, क्या वहाँ पर भी ये सारी स्कीम्स पहुँच पा रही हैं प्रॉपरली? इसका चेक किया जा रहा है सर?
बच्चा किसी भी रिमोट एरिया में हो तो उस एरिया में डिजिटल इंडिया पहुंच रहा है, उसमें कहीं ना कहीं उसको ये सुविधा जरूर मिलेगी कि उसके पास एक कंप्यूटर मिले।
हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म।
मतलब उसे सिर्फ एक कंप्यूटर तक पहुंचना है और इंटरनेट जहां पर हो बस, तो वहां तक अगर वो पहुंच गया तो ये स्कीम पहुंच गई।
ये तो बड़ी अच्छी बात है। हम्म। चलिए, तो बहुत अच्छी बात है और आगे चलकर अभी मिलेंगे हमारे लकी कॉलर से भी, लेकिन यहाँ पर एक और छोटे से ब्रेक का वक्त हो गया, रुक रहे हैं एक ब्रेक के लिए। Will be back in no time, so don't go anywhere, stay tuned and keep watching Business Insight. तो ब्रेक के बाद एक बार फिर से बिजनेस इनसाइट में आपका स्वागत करने के लिए मैं भी हाजिर हूं। हमारे शो के मेंटोर हमारे साथ हैं श्री Sunil Kumar Gupta जी, और आज हमारी हॉट सीट पर मौजूद हैं हमारे guest of the day PNB bank के दिल्ली एनसीआर के जोनल मैनेजर, जो एजुकेशन लोन के बारे में बहुत सारे इंटरेस्टिंग फैक्ट्स हमको बता रहे हैं, डॉक्टर यदुवंशी जी। आपका एक बार फिर से दोनों का बहुत बहुत स्वागत। अच्छा, ब्रेक में जाने से पहले एक ईमेल वाला सवाल तो मैंने आपसे पूछ लिया था, लेकिन आज के जो हमारे लकी कॉलर हैं उनका सवाल भी आपसे जानना चाहूंगी। सर, सवाल ये है, सोएब आलम है, सबसे पहले आपको नाम बता दूं, जानना चाहते हैं, आईटीआई के स्टूडेंट रह चुके हैं, पढ़ाई की है वहां से, स्विचिंग और केबलिंग इनका टैलेंट है, बेसिकली माहिर हैं उस आर्ट में। आ, इस काम को आगे बढ़ाना चाहते हैं, लेकिन प्रॉब्लम वही है, पैसा नहीं अरेंज कर पा रहे हैं, तो कहां से अरेंज कर सकते हैं, क्या मदद इनको मिल सकती है?
मैं आलम जी को मुबारकबाद देना चाहूँगा कि उन्होंने कोर्स करके अपना एंटरप्रेन्योर बनने की कोशिश कर रहे हैं।
जी। हम्म।
बहुत अच्छी बात है, जरूर करनी चाहिए। लोन की कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि इनका यूनिट माइक्रो यूनिट में आ जाएगा।
जी। हम्म।
माइक्रो के लिए एमएसएमई मिनिस्ट्री की बहुत सारी योजनाएं हैं जिसमें कि इनको बिगर किसी कोलेटरल सिक्योरिटी के, बिगर किसी गारंटी के लोन मिलेगा।
हम्म, हम्म। अच्छा।
क्योंकि उस लोन के लिए जो भी बैंक इनको वो लोन देगा उसके लिए भी गवर्नमेंट की क्रेडिट गारंटी स्कीम है।
हम्म। हम्म। अच्छा।
तो इसीलिए बैंक कोई कोलेटरल सिक्योरिटी नहीं मांगेगा आपसे, ना कोई गारंटी मांगेगा। आप अपना पूरा प्रपोजल बनाएं, उसमें अपने पूरी डिटेल बनाएं, पूरा बिजनेस प्लान बनाएं कि मैं क्या बनाऊंगा, मुझे कौन सा इक्विपमेंट चाहिए, क्या कंप्यूटर चाहिए, कितने का आते हैं, कहां से खरीदूंगा, क्या बनाऊंगा, फिर कैसे सेल करूंगा, उसको एक कागज पे उतार लीजिए और किसी बैंक के पास जाइए, आपको जरूर लोन मिलेगा।
जी। हम्म। हाँ। तो यानी सरकार तो कोशिशें पूरी कर रही है, लेकिन ज़रूरत है उसको पहचानने की सर। तो मैं चाहूँगी जो हमारे लकी कॉलर हैं, जिनके सवाल का जवाब अभी-अभी सर ने दिया, यानी शोएब आलम जी, वो हमारे शो पर अभी-अभी इस वक्त आ जाएं, तो उनका बहुत-बहुत स्वागत करना चाहूँगी। सो लेट्स वेलकम.
मुझे बिजनेस साइट के प्रोग्राम पर आकर अच्छा लगा। मुझे सुनील जी की गाइडेंस से अपना कारोबार करने में मदद मिलेगी।
तो दोस्तों ये थे हमारे आज के लकी कॉलर शोएब आलम। इसी तरह से आप भी अपने सवाल, अपने मन में जो भी दुविधाएं चलती हैं, कोई कश्मकश है, तो वो सवाल हमको लिखकर भेज सकते हैं। जो लोग अभी हमारे शो को देख रहे हैं उनको तो पता चल गया ना कि एजुकेशन लोन मिल सकता है, वो अब क्या करें, कैसे रिइंबर्समेंट हो सकती है उसकी?
बिल्कुल बिल्कुल। मैं जितनी भी एजुकेशन लोन की स्कीम्स बनाई गई डिफरेंट बैंक्स में, उसमें ये प्रोविजन रखा गया है कि फॉर एग्जांपल जैसे किसी ने एडमिशन ले लिया अभी, या जैसे आप कह रहे हैं कि अभी कोई देख रहा है उसने एडमिशन पहले ले लिया, उसको नहीं मालूम था, आज वो लेना चाहता है, तो, तो आज भी अगर वो बैंक चले जाते हैं तो आज भी उनको लोन मिल जाएगा और जो पिछला पैसा उन्होंने दिया हुआ है उसके रसीद वगैरह वो बैंक में दे दें, उसके बेस पे उनको पैसा रीइम्बर्स हो जाएगा और वो साहूकार को वापस भी कर सकते हैं।
हम्म, हम्म, जी, हम्म, अच्छा, हम्म, अरे वाह, ये तो बड़ी अच्छी बात है। अच्छा सर, आपसे भी जानना चाहूंगी यहाँ पर एक छोटा सा सवाल। जैसे साढ़े सात लाख का लोन विदाउट कोलेटरल सिक्योरिटी मिल रहा है एजुकेशन लोन, तो अगर किसी बच्चे को उससे ज़्यादा का लोन चाहिए, बारह लाख चौदह लाख अपनी फर्दर स्टडीज़ के लिए, तो उसके लिए क्या क्राइटेरिया हो सकता है, क्या स्कीम है गवर्नमेंट की?
देखिए, उसमें यदि आप जिस इंस्टीट्यूशन में एडमिशन ले रहे हैं वो इंपॉर्टेंट और बड़ा इंस्टीट्यूशन है, जिसे हम बोलते हैं प्रीमियम, प्रीमियर इंस्टीट्यूशन है, उस केस में आपको कोलेटरल सिक्योरिटी नहीं देनी पड़ती बड़े लोन के ऊपर भी।
हम्म, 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 जी, अरे वाह, ये तो बड़ी अच्छी बात है।
हाँ जी।
अच्छा, यहाँ पे सर चलते चलते जाते जाते आपका एक सिग्नेचर कमेंट तो बनता ही है।
मैं सभी को बोलना चाहूंगा कि शिक्षा एक कदम है अंधेरे से उजाले की तरफ।
जी जी, अरे बड़ी अच्छी बात कह दी सर ने, कम शब्दों में बहुत कुछ कह गए सर। आपकी क्या राय है सर इस बारे में?
देखो, मेरा यही कहना है कि अगर एजुकेशन लोन और जितनी भी सुविधाएं गवर्नमेंट ने दी हैं तो सभी पढ़ें और देश को आगे बढ़ाएं।
हम्म, हम्म, और देश आगे बढ़ेगा तो ऑफ कोर्स हमारे देश की तरक्की होगी, जो कि हम सबका एक मोटिव है। वेल, यहाँ पर हमारे शो की प्रथा हमेशा की तरह जो भी हमारे गेस्ट आते हैं शो पर, उनको हम ये प्रेजेंट देते हैं, मोमेंटो देते हैं। तो ये मोमेंटो आप अपने हाथों से डॉक्टर यदुवंशी जी को प्रेजेंट करें।
Thank you ji, thank you.
And that's so nice of you sir for coming on the show. दोस्तों, हम हमेशा आपसे कहते हैं कि भीड़ उस रास्ते पर चलती है जो रास्ता आसान लगता है, लेकिन इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि वो रास्ता सही है। तो आपको अपने रास्ते खुद तय करने हैं, अपनी मंजिल आपको खुद बनानी है अगर आप अपने सपनों को हासिल करना चाहते हैं। और अगर इससे जुड़ा कोई भी सवाल आप हमसे करना चाहते हैं, कोई कश्मकश है आपके दिमाग में, तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं। फिलहाल हमारे शो यानी बिजनेस इनसाइड में इतना ही, दीजिए इजाजत। अगले हफ्ते फिर आपसे मुलाकात होगी ठीक इसी जगह इसी वक्त। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए और हमेशा खुश रहिए। नमस्कार।